नमस्कार साथियों, मैं योगेश गुप्ता एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube चैनल रेलवे पाठशाला पे। देखो भाई, कल 9 मई है और 9 मई और 10 मई को CBT 2 का पेपर होने वाला है। तो मैं आप लोगों को वो सारी बातें नहीं बताने वाला हूं कि दो फोटो ले जाना, उसके बाद एडमिट कार्ड ले लेना, ऐसा कुछ भी नहीं है। मेरे पास तीन ऐसे पॉइंट है जिनको आप कल का पेपर देने से पहले ये तीन पॉइंट आपको ध्यान में रखने हैं। अगर ये तीन पॉइंट आपने ध्यान में रखे तो आप अपनी जो नॉलेज अभी आपके पास है उसी नॉलेज में आप इतना बढ़िया पेपर करके आएंगे कि CBT 2 में सिलेक्शन के जो चांस है या आपका स्कोर कार्ड है वो बहुत अच्छा मेंटेन हो जाएगा। ठीक है, मैं ये तीन पॉइंट पहले आपको बता देता हूँ, फिर मैं एक एक करके सारे के सारे पॉइंट आपको समझाता हूँ। पहला पॉइंट है आपका कि टाइम को मैनेज कैसे करना है। दूसरा पॉइंट है आपका सेफ अटेम्प्ट आपका क्या होना चाहिए 120 नंबरों में। और तीसरा पॉइंट ये है कि अगर हार्ड पेपर आया, देखिए रेलवे का ये रूटीन रहा है हमेशा, रेलवे का जो पहला पेपर होता है वो थोड़ा सा टफ होता है, आगे चल के पेपर आसान हो जाते हैं। तो मान लीजिए अगर आपके शिफ्ट में पेपर अगर हार्ड आता है तो फिर आप क्या करोगे, है ना। तो ये तीन पॉइंट आज मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा और 10 मिनट के इस वीडियो में आप लोगों को ये तीन पॉइंट की डिटेल एनालिसिस बताऊंगा ताकि आप कल CBT 2 का पेपर देने से पहले अपने आप में कॉन्फिडेंट हो जाइए, थोड़ा सा सावधानी बरतिए। तो पहला पॉइंट देखिए क्या था कि आपको टाइम को मैनेज कैसे करना है। टाइम को मैनेज करने के लिए सबसे पहले मैं आपको बता दूं, यहां पर जो आपको मैथ आनी है, रीजनिंग आनी है, जीके जीएस आना है। जीके जीएस भाई 50 क्वेश्चन है, मैथ आपकी 35 क्वेश्चन है और जबकि रीजनिंग आपका 35 क्वेश्चन है। टोटल मिला के 120 क्वेश्चन आने हैं। लेकिन ये अलग अलग नहीं आना, आप ऐसा मत सोचिए कि मैथ अलग आएगा, रीजनिंग अलग आएगा और जीके जीएस अलग आएगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो ये बात बताना कि पहले मैथ अटेम्प्ट कर लेना फिर रीजनिंग अटेम्प्ट करना, या फिर पहले जीके जीएस अटेम्प्ट करना, ऐसा कुछ भी नहीं। सारा क्वेश्चन पेपर मिक्स आएगा। तो मिक्स आएगा तो कैसे अटेम्प्ट करना मैं आपको बताता हूं। देखिए है क्या, कोई भी आप पेपर दीजिए, हर एक पेपर का जो 50% होता है वो हमेशा आसान क्वेश्चन होते हैं। तो 120 क्वेश्चन में मैं आपको बता दूं जो 60 क्वेश्चन होंगे, ध्यान से सुनिएगा, 60 क्वेश्चन जो होंगे वो एकदम आसान होने वाले हैं। ये 120 क्वेश्चन में से अगर 60 क्वेश्चन आसान है तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा कि 60 क्वेश्चन शुरुआत में आपको आसान मिले और बाद वाले 60 क्वेश्चन कठिन मिले, ऐसा तो नहीं होने वाला। ये 60 क्वेश्चन बीच बीच में छुपे होंगे जिसको आपको ढूंढ ढूंढ के सॉल्व करना है। तो मेरे हिसाब से आप लोग जब पेपर को स्टार्टिंग करें तो शुरुआत से लेकर अंत तक 120 क्वेश्चन को सरसरी निगाहों से देखते जाइए और सॉल्व करते जाइए। वो सारे के सारे क्वेश्चन जो आपसे विद इन 30 सेकेंड सॉल्व हो जाए या फिर विद इन 40 सेकेंड सॉल्व हो जाए, उनको अटेम्प्ट कर दीजिए। और देखिएगा ये जो पहला आपका कह सकते हो कि पूरा का पूरा शुरू से लेकर अंत तक का एक क्रियाकलाप होगा ना, इसमें आप देखिएगा कि सिर्फ और सिर्फ 40 मिनट, सिर्फ और सिर्फ 40 मिनट में आप 60 क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लोगे। हाँ बिल्कुल। अब देखिए बचे आपके पास 60 क्वेश्चन और बचा है आपके पास समय 50 मिनट। तो ये 60 क्वेश्चन में मैं आपको बता दूं, 60 क्वेश्चन में ध्यान रखिएगा 40 क्वेश्चन आपको मीडियम लेवल के मिलेंगे, बाकी बचे, और 20 क्वेश्चन जो मिलेंगे वो हार्ड लेवल के मिलेंगे, यानी टोटल 60 क्वेश्चन है। अब ये जो बचा हुआ 60 क्वेश्चन है ना, इसको आप बचे हुए 50 मिनट में धीरे धीरे अटेम्प्ट कीजिए और उसमें देखिए, हाँ ये बात सही है कि 60 क्वेश्चन के लिए 50 मिनट कहीं ना कहीं कम है, तो आपको पूरे 60 अटेम्प्ट भी कहाँ करने भैया, आप क्या पूरा 120 में से 120 पेपर अटेम्प्ट कर पाओगे क्या? आप ऐसा मत सोचिए, है ना। तो 60 में से आप ये समझिए कि 50, 55 या 45 तक आपके अटेम्प्ट हो गए, पूरे के पूरे 60, बाद वाले 60 अटेम्प्ट नहीं होंगे, है ना। तो मैं ऐसा कह सकता हूं कि आपको जो पेपर करना है वो दो शिफ्टों में करना है। एक बार 40 मिनट का एक राउंड लगा डालिए, 60 क्वेश्चन आसान आसान ढूंढ ढूंढ के सॉल्व कर डालिए। हाँ, लेकिन आपको ये आपकी नजरें और आपके दिमाग बताएगा कि ये क्वेश्चन आपके लिए आसान है कि नहीं आसान है। फॉर एग्जाम्पल मेरे पास वर्क एंड टाइम का एक सवाल है, मैंने उसको देखा, ऐसा ऐसा डेटा लिखा है, तो मेरा दिमाग खुद कहेगा कि भाई ये सवाल तुझसे 30 सेकेंड के अंदर हो जाएगा। अगर तुम्हारा दिमाग ये तुझसे कह रहा है कि हाँ ये पेपर, ये क्वेश्चन 30 सेकेंड के अंदर हो रहा है मुझसे, आप सॉल्व कर डालिए। लेकिन जैसे ही आपने कहा, मान लीजिए रीजनिंग का एक बहुत बड़ा सवाल आ गया, पजल का क्वेश्चन आ गया, मेरे दिमाग ने कहा कि भैया ये जो क्वेश्चन है ना ये तुझसे 30 सेकेंड में नहीं हो रहा, ये तेरा 5 मिनट लेके जाएगा। आप भाई साहब उस पे, उस क्वेश्चन को तुरंत छोड़ दीजिए। वो आपका क्वेश्चन पहली बार में अटेम्प्ट नहीं करना आपको। पहली बार में आपको जो 60 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने ना, वो कह सकते हो कि 40 मिनट में अटेम्प्ट करना, उसमें ज्यादा समय नहीं देना। हाँ, इसको आप, इस क्वेश्चन को आप दूसरे राउंड में अटेम्प्ट कीजिए। तो एक तो आपको बात ये ध्यान रखनी है कि पेपर को एक साथ पूरा अटेम्प्ट नहीं करना, दो बार में अटेम्प्ट करना है। पहले अटेम्प्ट में आपको 40 मिनट में 60 आसान आसान से क्वेश्चन ढूंढ ढूंढ के एकदम तीर मार देना, सॉल्व कर देना है। अब बाकी जो दूसरा राउंड लगेगा उसमें आपको 50 मिनट में बाकी बचे हमारे 60 क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है। लेकिन उसमें भी ध्यान रखिएगा कि जो क्वेश्चन ज्यादा हार्ड हो उसको आप थोड़ा सा छोड़कर अपने क्वेश्चन को अटेम्प्ट कीजिएगा जो आसान है, जो आपसे हो जाएंगे जल्दी, ठीक है। अच्छा, दूसरा पॉइंट ये है कि बताइए सेफ अटेम्प्ट क्या होना चाहिए। देखिए सेफ अटेम्प्ट ऐसा नहीं है कि मैं बहुत ज्यादा आसान बताने वाला हूं। देखिए अभी ग्रुप डी CBT 2 का जब रिजल्ट आया था तो आपने देखा था कि बहुत सारे जोन की और खासतौर से लेवल 5 लेवल 6 की जो मेरिट रही थी, कट ऑफ रही थी, वो 80, 83 इसी के आसपास गई थी, हैं, कुछ जोन की 78 के आसपास गई थी। तो कट ऑफ काफी हाई है। तो मैं ऐसा मान सकता हूं कि यहां पर जो भी आपको स्कोर करना रहेगा वो थोड़ा सा ज्यादा करना रहेगा, एटलीस्ट 80% से ऊपर तो करना ही रहेगा ना।
तो आपका अटेम्प्ट भी ऐसा ही होना चाहिए कि आपका जो नंबर है वो 80 परसेंट के आसपास आ सके, ठीक है। हाँ, ये बात सही है कि पिछली बार जब ए, वो कट ऑफ आया था वो आपका नॉर्मलाइज्ड मार्क था, आपके में से किसी के 10 नंबर बढ़े, किसी के 8 बढ़े, वो एक अलग बात है, ठीक है। मैं मानता हूं कि नॉर्मलाइज स्कोर हमारा 80 परसेंट होना चाहिए, लेकिन मैं मुद्दे की बात बताऊं, आपका सेफ अटेम्प्ट क्या होना चाहिए। आपका जो सेफ अटेम्प्ट होना चाहिए 120 क्वेश्चन में से वो कम से कम आपका 105 प्लस होना चाहिए। हाँ, अगर आप 120 में से 105 प्लस अटेम्प्ट करते हैं दोस्त, अगर 105 प्लस, अब आप कहोगे कि सर पेपर हार्ड आया तो कैसे 105 प्लस होंगे, उसकी मैं बात तीसरे पॉइंट में करूंगा। फिलहाल अगर पेपर जो है आपका मॉडरेट लेवल का आता है, ना बहुत ज्यादा आसान आता है ना बहुत ज्यादा टफ आता है, तो दोस्त आपको 120 में से 105 अटेम्प्ट करने हैं कम से कम। जब आप 120 में से 105 अटेम्प्ट करोगे तब आपका जो स्कोर गिरेगा जाके वो 90 के आसपास गिरेगा, और जब 90 के आसपास तुम्हारा स्कोर गिरेगा और नॉर्मलाइज स्कोर जो है वो 100 के आसपास बनेगा, ठीक है। तो याद रखिएगा कि पेपर मॉडरेट होने पर आपका जो सेफ अटेम्प्ट होना चाहिए वो तुम्हारा होना चाहिए 105 प्लस, ठीक है। चलो तीसरा पॉइंट देखिए क्या था। तीसरा पॉइंट ये था कि अगर पेपर हार्ड आया तो, मतलब पेपर अगर हार्ड आया तो सर क्या करें, ये ये बहुत मुद्दे की बात है कि पेपर हार्ड आया तो क्या करें है। तो मेरे भाई एक बात हमेशा याद रखना, जब भी कभी पेपर हार्ड आता है तो उस शिफ्ट में जो नॉर्मलाइज स्कोर है वो 20 20 25 25 नंबर भी बढ़ता है, इस बात को याद रखिएगा। और वो हार्ड पेपर सिर्फ आपके लिए नहीं दोस्त, वो सबके लिए है, ठीक है। तो मैंने ये जो 105 बताया ना आपको अटेम्प्ट करना है, ये सिर्फ मॉडरेट लेवल का है, ये कह सकते हो हार्ड लेवल के लिए नहीं है। तो अगर आपका पेपर हार्ड लेवल का आता है तो आप 90 प्लस या 85 प्लस भी अटेम्प्ट कर, 95 प्लस भी अटेम्प्ट कर आप अपने आप को खुश कर लीजिएगा। वो इसलिए क्योंकि जब पेपर का रिजल्ट आएगा तो आप खुद देखोगे कि हार्ड शिफ्ट का हमेशा जो नॉर्मलाइजेशन मार्क होता है वो 15 15 20 20 नंबर तक भी बढ़ता है, ओके। तो पेपर हार्ड आया तो अपने आप को थोड़ा सा धीरज रखिएगा, तुक्केबाजी मत लगाइएगा, क्योंकि आपने तुक्का लगाया तो फिर जो है वो लड़का आगे हो जाएगा जो आपकी शिफ्ट में धीरज रखकर 85 90 प्लस भी अटेम्प्ट किया होगा। बोलिए बात सब तो क्लियर है ना। अच्छा एक चीज मैं और बताऊंगा, बहुत सारे बच्चों का कमेंट आता है क्या सर तुक्के लगाना सही है, तो मैं उनके लिए बस एक बात बोलता हूं कि तुक्के आपको कभी भी चार ऑप्शन में नहीं लगाने। देखो पहली बात तो तुक्के मैथ में नहीं लगते, तुक्के रीजनिंग में नहीं लगेंगे, जो भी तुक्के लगेंगे वो जीके और जीएस में लगेंगे, इतना तो पता है ना। तो जब भी कभी आपको जय माता दी करना हो तो आपको चार ऑप्शन में नहीं करना। अगर आपको ऐसा लगता है कि हाँ इन चार ऑप्शन में से दो ऑप्शन तो कतई नहीं हो सकते, बाकी दो ऑप्शन में से एक सही है, तो फिर आप इसमें जरूर लगा सकते हो, ठीक है। वैसे मैं तो ये कहूंगा कि आप इसको ज्यादा से ज्यादा अवॉइड कीजिएगा। अगर आपका अटेम्प्ट जो है बहुत अच्छा सेफ हो जा रहा है, आपका अटेम्प्ट 95 प्लस 100 प्लस हो जा रहा है, तो आप तुक्के मत लगाइएगा। लेकिन अगर बाय the way नहीं हो पा रहा है तो आपको लगाना भी है, मजबूरी बन रही है, तो फिर दो ऑप्शन के अनुसार लगाइएगा।
मतलब यह है कि अगर आपको लगता है कि हाँ इन दोनों ऑप्शन में से कोई एक ऑप्शन मेरा सही है तो आप लगाइएगा स्टॉप, ठीक है। तो ये जो मैंने, अच्छा एक चीज और मैं आपको बता दूं, एक, एक पॉइंट और भी है, एक पॉइंट और भी है। कई बार ऐसा हो जाता है, कई बार ऐसा हो जाता है कि जैसे कि आपको 120 क्वेश्चन दिए गए, तो हो सकता है कि आपकी किस्मत खराब हो और 120 क्वेश्चन में से शुरुआत के 40-50 क्वेश्चन हार्ड क्वेश्चन वो आपके शुरुआत में ही रख दिए जाए। इसीलिए मैं बोलता हूं कि शुरुआत के 40-50 हार्ड ये आप अगर पूरी तरीके से इन्हीं को सॉल्व करने बैठ जाओगे तो एक तो ये सॉल्व नहीं होंगे और लास्ट जो आपके 60-70 सवाल बचे वो भी आपके छूट जाएंगे। इसलिए मैं बोलता हूं कि पेपर को कभी भी एक राउंड में नहीं सॉल्व करना चाहिए, पेपर को हमेशा दो राउंड में सॉल्व करना चाहिए, ताकि आपका शुरुआत में यदि हार्ड क्वेश्चन आते हैं तो बाद वाले जो आसान है वो तो कम से कम आप अटेम्प्ट कर सको। तो इन तीन बातों का आपको कल ध्यान देना है और साथ साथ मुझे कमेंट करके ये भी बताइएगा कि आप लोगों में से कितने लोगों का कल फर्स्ट शिफ्ट में पेपर है और कल सेकेंड शिफ्ट में पेपर है, और आप लोग इन तीन बातों से मेरा कितना परसेंट एग्री हो ये भी मुझे कमेंट करके बताइएगा। ओके, चलिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्त।